सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। तो अगर आप प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना का फॉर्म ऑनलाइन आवेदन करते हैं तो आप लोग अपना पासवर्ड कैसे चेंज करेंगे, पासवर्ड चेंज करना किस लिए ज़रूरी है वो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। सबसे पहले तो आप लोग देखिए कि पासवर्ड चेंज करने के लिए आपको क्या करना होगा। जैसे कि प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना के ऑफिशियल पोर्टल पे आपको आना होगा। इसके लिए आप लोग गूगल या गूगल क्रोम के माध्यम से आप लोग यहाँ पे आ सकते हैं। आपको क्या करना है, गूगल या गूगल क्रोम के वेबसाइट को ओपन करके आपको pmmvy.nic. लिख के सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद आपके सामने एक ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा pmmvy.nic.in, ठीक है। तो इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे ना तो आपके सामने यहाँ पे एक ऑप्शन खुल के आ जाएगा लॉगिन का। जैसे कि हम लोग प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना का जो फॉर्म है यहाँ से लॉगिन करके हम लोग ऑनलाइन आवेदन करते हैं। तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर एक नया पेज खुल के आ जाएगा। प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना का जो यूज़र आईडी और पासवर्ड और जो कैप्चा कोड लिख के हम लोग यहाँ पे लॉगिन करते हैं, उसके जस्ट नीचे आपको देखने को मिलेगा फॉरगेट पासवर्ड, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि आपको पासवर्ड चेंज करना क्यों ज़रूरी है। जैसे कि आप लोगों को जो विभाग से पहले वाला पुराना वाला पासवर्ड जो दिया गया है, आप लोग अगर उसी पे काम कर रहे हैं तो आप लोगों को वो पासवर्ड चेंज करना ज़रूरी है। जैसे कि विभाग से आप लोगों को जो पासवर्ड मिला होगा कुछ इस प्रकार से लिखा गया होगा, test@123, ठीक है। जब विभाग ने आप लोगों को यूज़र आईडी और पासवर्ड दिया था उस समय आप लोगों को यही पासवर्ड दिया था हर anganwadi सेविका बहनों के लिए कि ये पासवर्ड डाल के आप लोग लॉगिन करके काम कीजिए। बट इस पासवर्ड को अब यूज़ नहीं किया जा रहा है। आपको क्या करना है कि इस पासवर्ड को चेंज कर लेना है, ठीक है। पासवर्ड चेंज करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको अपना यूज़र आईडी लिख देना है। जैसे कि आप लोगों को विभाग से जो यूज़र आईडी मिला होगा कुछ इस प्रकार से दिया गया होगा, ANG और उसके बाद आपका यूनिक कोड होगा, ठीक है। तो वो आईडी आपको यहाँ पे लिख देना है। तो मैंने यहाँ पे अपना यूज़र आईडी लिख दिया है, ठीक है। आप लोग भी इस प्रकार से लिख लीजिएगा। उसके बाद आप लोग यहाँ पे वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे ना तो आपके सामने एक और नया पेज खुल के आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पे लिखा होगा a code has been sent to this number, यानी कि आपको यहाँ पे 4 डिजिट का जो लास्ट नंबर है वो आपको शो किया जाएगा। जो आप अपना मोबाइल नंबर ऑफिस में रजिस्टर कराई होंगी उसी नंबर पे एक OTP भेजा जाएगा। वो OTP आपको यहाँ पे फिल कर लेनी है और जिस प्रकार से आपको कैप्चा कोड दिया रहेगा ना उसी प्रकार से आपको यहाँ पे फिल कर लेनी है। छोटा लेटर दिया गया हो तो छोटा लेटर, संख्या दी गई तो संख्या, उसके बाद जो बड़ा लेटर है वो बड़ा लेटर, सेम टू सेम आपको यहाँ पे इस प्रकार से लिख देना है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे वैलिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैंने OTP डाल लिया है और इसके बाद कैप्चा कोड डाल दिया है। अगर आपको ये कैप्चा कोड समझ में नहीं आता है तो आप रिफ्रेश वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो एक नया कैप्चा कोड आ जाएगा। उस कैप्चा कोड को फिर यहाँ पर आप लोग देख के भर लीजिएगा। चलिए हम यहाँ पे वैलिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं।
जैसे ही आप लोग वैलिडेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक पासवर्ड बनाने का ऑप्शन आ जाएगा। आप लोग यहाँ पे अपना पासवर्ड बना सकते हैं। अब पासवर्ड कैसे बनाना है उसके लिए भी चलिए हम आपको बता देते हैं। अगर आप कभी भी पासवर्ड भूल जाते हैं तो इस प्रकार से आके आप लोग नया पासवर्ड भी बना सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आपका जो भी नाम हो आप अपने नाम का पासवर्ड भी बना सकते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए आपका नाम रीना से शुरू होता है तो आप लोग बड़ा R छोटा INA इस प्रकार से लिख लेंगे, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को @ लगाना है, ठीक है, इस प्रकार से। और उसके बाद कोई सा भी नंबर आप लोगों को जो याद रहने वाला हो इस प्रकार से 1 2 3 भी लिख सकते हैं या कोई भी नंबर आप लोग यहाँ पे डाल सकते हैं। तो इस प्रकार से करके आप अपना यहाँ पे पासवर्ड बना सकते हैं। यहाँ पे पासवर्ड बनाएंगे, उसके बाद यहाँ पे फिर वही पासवर्ड लिखेंगे, दोनों में सेम टू सेम पासवर्ड लिखेंगे और यहाँ पे अपडेट पासवर्ड पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे हमने अपना पासवर्ड बना लिया है। इस प्रकार से आप लोग भी अपना पासवर्ड बना लीजिएगा और उसके बाद अपडेट पासवर्ड पे क्लिक कर दीजिएगा। चलिए यहाँ पे हम अपडेट पासवर्ड पे क्लिक कर देते हैं। तो देख सकते हैं इस प्रकार से आपका जो पासवर्ड है वो सक्सेसफुली अपडेट होके आ जाएगा। तो ये password change इसलिए मैंने आप लोगों को बोला कि आप लोग अपना आसानी से फॉर्म जो है ऑनलाइन आवेदन कर सकें, क्योंकि मैंने देखा है बहुत सी ऐसी anganwadi सेविका बहनें हैं जो पुराने वाले पासवर्ड से अपना काम कर रही थी, उनका जो प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना का फॉर्म है वो सबमिट नहीं हो रहा था, या फिर यहाँ पे यूज़र आईडी पासवर्ड पे क्लिक करके वो लोग लॉगिन कर रही थी तो उनका लॉगिन नहीं हो रहा था। तो password change करना इसीलिए ज़रूरी था। अब आप लोग आसानी से password change करके भी ऑनलाइन फॉर्म होगा, आप लोग आवेदन कर सकते हैं। I hope मैंने आप लोगों को इस वीडियो में password change कैसे करना है इसके बारे में ईजिली प्रोसेस बता दिया है। अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर यदि नए हो तो DK technical Gya channel को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।